दोस्तों, इंसानों ने हमेशा से ही यूनिवर्स और पृथ्वी के रहस्यों को सुलझाने की कोशिश की है, लेकिन हजारों सालों से रिसर्च के बाद भी हम ये नहीं कह सकते कि पृथ्वी और यूनिवर्स के बारे में हम सब जानते हैं। लेकिन हम अपने यूनिवर्स का सिर्फ पांच प्रतिशत ही एक्सप्लोर कर पाए हैं। कहने का मतलब यही है कि इंसानों की एक सीमित क्षमता होती है और वो वहीं तक किसी भी चीज को जानने की कोशिश कर सकता है। लेकिन दोस्तों, आज हम आपको पृथ्वी के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जिसके बारे में शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर लगातार घूम रही है और इसी घूमने की वजह से दिन और रात होते हैं, मौसम बदलते हैं और पृथ्वी का बैलेंस बना रहता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर पृथ्वी घूमना बंद कर दे तो क्या होगा? अगर नहीं सोचा है तो दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर पृथ्वी अचानक से घूमना बंद कर दे तो क्या होगा। दोस्तों, हमारी धरती अपनी धुरी पर एक चक्कर हर 23 घंटे छप्पन मिनट और 4.1 सेकंड में पूरा करती है। इससे धरती के एक हिस्से पर दिन और दूसरे हिस्से में रात होती है। लेकिन अगर क्या होगा अगर धरती घूमना बंद कर दे? इससे सिर्फ दिन रात पर असर नहीं पड़ेगा, बल्कि पूरा का पूरा ग्रह तबाह हो जाएगा। दोस्तों, धरती का घूमना हम महसूस नहीं कर पाते, लेकिन इक्वेटर पर इस रोटेशन की रफ्तार 1770 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जबकि ध्रुवों पर रोटेशनल वेलोसिटी या घूमने की रफ्तार जीरो हो जाती है। अगर धरती रुक जाती है तो भी इक्वेटर पर मौजूद हवा, पानी और चट्टान एंगुलर मोमेंटम की वजह से इतनी ही रफ्तार पर घूमते रहेंगे। जाहिर है कि इसकी वजह से सरफेस उजड़ने लगेगी और चीजें पहले वायुमंडल में ऊपर की ओर उठेगी और फिर स्पेस में जाने लगेगी। दोस्तों, अमेरिकन स्पेस एजेंसी नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ईसो ने इंस्टाग्राम पर ऐसी ही तस्वीरें शेयर की हैं और दोनों ने ही ये सवाल किया है कि ये तस्वीरें कहाँ की हैं। अगर आप भी पहचान नहीं पा रहे हैं तो आपको बता दें कि देखने में ये भले ही वीरान मंगल की लगती हैं, लेकिन असल में ये तस्वीर धरती के रेगिस्तानों की है। नासा ने अफ्रीका के कालाहारी रेगिस्तान की तस्वीर शेयर भी की है, जिसमें रेत के पहाड़, एंशिएंट चट्टाने और सोलर पावर प्लांट दिख रहे हैं। बीच में साउथ अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी ऑरेंज रिवर कालाहारी से नजर आ रही है। वैसे दोस्तों, ये तस्वीर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में लगे कैमरा सिस्टम से ली गई। फिजिक्स का एक बेसिक प्रिंसिपल है कन्वर्जेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। अगर कोई चीज घूम रही है तो उसे रोकने के लिए उल्टी दिशा में उतना ही बल लगाना होगा। हालांकि धरती के ना घूमने से ही ये सब खत्म हो जाएगा। धरती के स्पेस से निकले टुकड़े खुद ही घूमने लगेंगे और फिर धरती का ग्रेविटेशन फोर्स इन्हें खींच लेगा। Monthly notices of the Royal Astronomical Society में छपी स्टडी में एस्ट्रोनॉमर्स ने इन हवाओं की रफ्तार को कैलकुलेट किया है। इसमें देखा गया कि आने वाले पांच अरब सालों में इनका क्या होगा। तब तक सूरज का हाइड्रोजन फ्यूल खत्म होने लगेगा और ये एक विशाल लाल तारा बनने लगेगा। इससे निकलने वाली हवाएं धरती के ग्रेविटेशनल एरिया को खत्म करने लगेंगी और वायुमंडल स्पेस में खोने लगेगा।
अगर तब तक जीवन धरती पर बचा होगा तो धरती के रुकने से ये धीरे धीरे खत्म होने लगेगा। आयरलैंड के ट्रिनिटी कॉलेज डबलिन के एस्ट्रोफिजिसिस्ट ने बताया कि पहले मंगल का वायुमंडल भी ऐसे ही खत्म हुआ था, लेकिन उसमें धरती की तरह मैग्नेटिक एरिया नहीं था। अब से अरबों साल बाद हमारे सूरज का ईंधन खत्म हो जाएगा और सूरज अपने ही ग्रेविटेशनल फोर्स में ढहने लगेगा। इससे बाहरी परतें फैलने लगेंगी और यह विशाल लाल तारा बन जाएगा। आखिर में यह पूरी तरह से खत्म होकर व्हाइट ड्वार्फ सितारे में बदल जाएगा। तब तक इसका वायुमंडल फैलने से रास्ते में आने वाला हर एक ग्रह जलने लगेगा। नासा के मुताबिक मरकरी और वीनस दोनों ही खत्म हो जाएँगे। हो सकता है कि धरती का भी यही हश्र हो। अपनी स्टडी में रिसर्चर्स ने 11 अलग अलग सितारों के मॉडल तैयार किए, जिनके भार सूरज की तुलना में एक से सात गुना ज़्यादा थे। इससे रिसर्चर्स को पता चला कि जीवन में आखिर में सूरज से निकलने वाली हवाओं की रफ्तार और इंटेंसिटी अलग होगी। इससे कोई ग्रह तभी बच पाएगा जब उसका मैग्नेटिक एरिया जुपिटर से 100 गुना ज़्यादा और धरती से 1000 गुना ज़्यादा होगा। कुछ एस्ट्रोनॉमर्स की माने तो सफ़ेद बौने तारे का चक्कर काटने वाले ग्रहों पर भी जीवन हो सकता है, क्योंकि सूरज की हार्मफुल रेज इस तक नहीं पहुंचेंगी। हो सकता है कि सूरज के वायुमंडल की गर्मी कोई ग्रह झेल ना पाए, लेकिन अगर कोई ऐसा ग्रह है जिसका मैग्नेटिक एरिया शक्तिशाली हो तो वहाँ नया जीवन पैदा भी हो सकता है। आइजैक न्यूटन की थ्योरी कहती है कि आसपास घूम रही चीज़ों से एनर्जी निकलेगी, जो इन्हें गर्म कर देगी। एस्टेरॉयड की तरह धरती से ही निकले टुकड़े वापस आग के गोलों की शक्ल में बरसने लगेंगे। इससे धरती की बाहरी लेयर क्रस्ट पिघली हुई चट्टान के महासागर जैसी हो जाएगी। इस प्रोसेस में धरती का पानी सूख जाएगा। अब दोस्तों, इससे धरती के अंदर क्या हाल होगा वो भी जान लीजिए। अगर पृथ्वी अचानक घूमना बंद कर दे तो वायुमंडल आगे की ओर घूमता रह जाएगा। इक्वेटर लाइन पर मौजूद सभी चीज़ें ईस्ट डायरेक्शन में उड़ने लगेंगी। पृथ्वी पर मौजूद सभी चीज़ें और इंसान 1670 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा में उड़ने लगेंगे। दरअसल दोस्तों, लगातार घूमते रहने की वजह से पृथ्वी का आकार गोल ना होकर थोड़ा अंडाकार है, लेकिन घूमना बंद होने के बाद पृथ्वी गोलाकार हो जाएगी और समुद्र का पानी सभी जगह पर समान मात्रा में बंटने लग जाएगा। नॉर्थ और साउथ पोल पानी में डूब जाएँगे, इक्वेटर पर भारी सुनामी आ जाएगी और बहुत तेज रफ्तार से चलने वाली हवा की वजह से हवा में उड़ रहे सभी हवाई जहाज़ का बैलेंस बिगड़ने की वजह से गिर जाएँगे। पृथ्वी के नहीं घूमने की वजह से चारों तरफ़ भयंकर तबाही मच जाएगी। इंसानों का अस्तित्व ही खतरे में आ जाएगा। इंसान, जानवर, जंगल, ज़मीन कुछ भी सलामत नहीं रहेंगे। पृथ्वी पर जीवन ही खत्म हो जाएगा। जो लोग स्पेस में होंगे, उनके लिए भले ही बचने की संभावना हो सकती है, लेकिन पृथ्वी पर वापस आने के बाद उनके स्वागत के लिए कोई इंसान या जीव बचा नहीं होगा। सब कुछ तबाह हो जाने के बाद सूरज एक ही जगह पर स्थिर दिखेगा, क्योंकि पृथ्वी तो घूम ही नहीं रही है। इस वजह से एक दिन 24 घंटे की जगह तीन सौ पैंसठ दिन का हो जाएगा।
लेकिन दोस्तों, जिन जगहों पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंचेगी वहां अनंत काला अंधेरा फैल जाएगा। यानी जहां सूरज की किरणें पड़ेंगी वहां हद से ज्यादा गर्मी या फिर ये कहें कि शरीर को झुलसा देने वाली गर्मी होगी, और जहां अंधेरा होगा वहां आइस एज की शुरुआत हो जाएगी, जहां ना रोशनी होगी ना ही कोई नेचुरल रिसोर्सेज। लेकिन दोस्तों, मानवीय इलेक्ट्रिसिटी होगी पर इसका कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि इसके साथ ही कई और चीजें भी बदल जाएंगी। जैसे नहीं घूमने की वजह से पृथ्वी का प्रोटेक्टिव मैग्नेटिक फील्ड गायब हो जाएगा, जिस वजह से पृथ्वी पर सूरज का हार्मफुल रेडिएशन हमला कर देगा। लोग अपनी गाड़ियों की खिड़कियों से उछलते हुए नीचे गिर सकते हैं और यह देखने में काफी भयावह होगा। ये किसी कार एक्सीडेंट जैसा होगा। अगर दोस्तों बहुत तेज रफ्तार से कोई कार जा रही है और उसका एक्सीडेंट हो जाए तो कार में बैठे लोग अपनी सीटों से उछलकर दूर जाकर गिर जाएंगे। ये बिल्कुल वैसा ही होगा और शायद उससे भी ज्यादा भयानक। दोस्तों, अब आप लोग जान ही गए होंगे कि पृथ्वी के नहीं घूमने की वजह से क्या होगा। पृथ्वी के नहीं घूमने से जीवन तबाह हो जाएगा और पृथ्वी भी दूसरे ग्रह की तरह निर्जीव हो जाएगी। हालांकि ये कल्पना ही की जा सकती है कि पृथ्वी नहीं घूमेगी तो क्या होगा, लेकिन आपको बता दें कि पृथ्वी घूमना बंद कर दे ऐसी संभावना ना के बराबर ही है। सो दोस्तों, हमारी इस धरती पर जो कुछ नेचुरल है वो अद्भुत है। इन चीजों को ना कोई सोच क्रिएट कर सकती है और ना ही इसे स्टोर करके रखा जा सकता है। सब अपने समय में सुंदर है, इस ब्रह्मांड की तरह हमारा अस्तित्व भी। इसलिए दोस्तों, सृष्टि में जो कुछ भी बना है उसे हमें शुक्रगुजारी के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। वेल दोस्तों, इसी के साथ हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी। साथ ही दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।